दोस्तों नमस्कार, कर्नल अजय CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। दोस्तों Ajayastromoneyguru देश का पहला चैनल बयालीस commodities पांच मार्केट पर लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक प्रदान करते हैं। हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। दोस्तों मसालों में जीरा, धनिया, लाल मिर्च, छोटी बड़ी इलायची, सौंफ, अजवाइन, मेथी, इस पर हमारे जो अग्रिम अनुमान वो सत्य साबित हुए। याद कीजिए हल्दी का चार महीने पहले का हमारा विशेष आकलन, ज़बरदस्त तेजी हल्दी में दर्ज हुई। धनिए के अंदर हमने आपको लगभग ढाई महीने पहले अग्रिम विश्लेषण देते हुए कहा था कि धनिए में इस बार तीन गुना से अधिक निर्यात होने की संभावना होगी। वैसा ही हुआ, जबकि धनिए में लगभग सौ में से सौ मार्केट विशेषज्ञ एवं व्यापारियों का कहना था इस बार धनिए की पैदावार डेढ़ से दो गुनी हुई है और यही वजह थी कि धनिया जो तेरह हज़ार रुपये पर ट्रेड कर रहा था वो घटकर साढ़े पाँच हज़ार रुपये पे आ गया था। लेकिन उस वक्त हमने कहा था ये सही समय है। धनिए की पैदावार डेढ़ से दुगनी जरूर हुई है, लेकिन बेमौसम बरसात की वजह से क्वालिटी में फ़र्क आया है। क्वांटिटी धनिए की आज भी कम नहीं है, लेकिन क्वालिटी में फ़र्क है और यही वजह हुआ कि धनिए ने शानदार निर्यात हुआ और धनिए के दामों में पिछले एक से डेढ़ महीने में लगभग 35% से अधिक जंप हुआ। दोस्तों तेजी आने के बाद तेजी के कारण विश्लेषण व्यापारी को फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते। मंदी के समय, गिरावट के समय यदि आपका विश्लेषण सही साबित होता है तो उस वक्त ही आप फ़ायदा उठा सकते हैं, अन्यथा नहीं। तो दोस्तों मसालों पे यदि आपको अग्रिम विश्लेष विश्लेषण चाहिए तो आप विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क कर सकते हैं। और 640 से 650 रुपये प्रति किलोग्राम के भाव देखे गए। इसी तरह से बड़ी इलायची झुंडी वाला और कैची कट में भी अच्छी तेजी दर्ज हुई और ये नौ सौ नब्बे रुपये से ऊपर के भाव दर्ज हो गए हैं। दोस्तों एक दिन पूर्व आए शानदार उछाल के बाद भी जीरे के अंदर मजबूती देखी जा रही है। साथ साथ जहाँ तक काली मिर्च के ऊपर रिपोर्टिंग का सवाल है कि काली मिर्च में तेज़ी जारी हो रही है और इस समय सरकार द्वारा इम्पोर्टेड काली मिर्च के ऊपर सख्ती बरतने से आयात भी इस बार कम हुआ है। इसी का कारण काली मिर्च की में तेज़ी दर्ज हुई है। और गौरतलब है कि सभी उत्पादक केंद्रों में काली मिर्च की आवक कम होने के समाचार है और बारिश की कमी के कारण काली मिर्च की बेलें भी सूखने के समाचार मिल रहे हैं, जिस कारण दिसंबर जनवरी माह में आने वाली फसल कमजोर रहने का अब अनुमान लगाया जाने लगा है। इस कारण व्यापारिक तेजी के सामने आ रही है। दोस्तों, काली मिर्च की मंडियों में के भाव लगभग 10 से 25 रुपए प्रति किलो के तेज बताए जा रहे हैं, लेकिन हाजिर माल की अवेलेबिलिटी कमज़ोर होने से दिल्ली के में बाजार के भाव 40 से 50 रुपए प्रति किलो बढ़ गए हैं और इसका असर देश के बाकी मंडियों पर भी देखने को मिल रहा है। दूसरी ओर छोटी इलायची में भी लगातार सुधार होने के समाचार मिल रहे हैं, क्योंकि प्रतिकूल मौसम के चलते इस बार छोटी इलायची का उत्पादन प्रभावित होने से के समाचार मिल रहे थे, जिस कारण हाजिर में छोटी इलायची की मांग बढ़ गई है और भाव भी मजबूत बताए जाने लगे हैं। यदि हम जो Sugandhgiri spices promoters and traders private limited की नीलामी की बात करें तो ये चौवन हज़ार पाँच सौ इकहत्तर किलो की जो आवक है और व्यापार इसका छत्तीस हज़ार आठ सौ सोलह किलो होने के समाचार मिल रहे हैं। नीलामी में अधिकतम भाव दो हज़ार सोलह रुपये व एवरेज भाव तेरह सौ पचानवे रुपये साठ पैसे बताए गए हैं। जबकि दूसरी नीलामी traditional cardamom cardamom producer company limited में चौवालीस हज़ार तीन सौ चौंतीस किलो की अराइवल है और इसमें से बयालीस हज़ार चार सौ पचानवे किलो का व्यापार होने के समाचार मिल रहे हैं। और इस नीलामी में छोटी इलायची का अधिकतम भाव उन्नीस सौ बयालीस और एवरेज भाव तेरह सौ चौरानवे रुपये बयासी पैसे बताया गया है। तो दोस्तों, छोटी इलायची के साथ साथ में बड़ी इलायची के अंदर भी शानदार तेजी बन रही है। इसका पूर्व अनुमान आकलन हमने आपको पहले भी दिया था। तो दोस्तों कि अब महत्वपूर्ण प्रश्न यह है कि आगे इन भावों के ऊपर क्या मुनाफा वसूल करने कर लेना चाहिए, क्योंकि जिन व्यापारी बंधुओं ने हमारे विशेष आकलन के आधार पर नीचे के भाव में माल खरीदा था उन्हें अब शानदार मुनाफा मिल रहा है। दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए, विशेष रिपोर्ट के लिए, आगे क्या होने की संभावना है, विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क अवश्य करें, नंबर स्क्रीन पे है। अब हम महत्वपूर्ण खबर हल्दी उत्पादक क्षेत्रों से लेके आ रहे हैं, वहां पर बरसात की क्या पोजीशन है, बिल्कुल बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, मौसम विभाग की बात करें तो पिछले 10 दिनों में अच्छी बारिश होने के समाचार मिल रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार अगले 5 दिनों में तेलंगाना, केरल, कर्नाटक के तटीय प्रदेश, आंध्र प्रदेश में अच्छी बारिश होने के समाचार हैं। मध्य भारत में भी अगले 5 दिनों तक बारिश होने का अनुमान दिया गया है। विदर्भ, छत्तीसगढ़ में भी आज व कल हो सकती है शानदार बरसात। मध्य महाराष्ट्र, गुजरात में कई हिस्सों में भी अगले 3 दिनों अच्छी बारिश होने के समाचार मिल रहे हैं। जहाँ तक हल्दी की बात है, हल्दी के उत्पादक जिलों में बारिश की स्थिति हम जिलेवार आपको दे रहे हैं। कर्नाटक में लगभग 35% कम है, बेलगांव में 27% कम है। जहाँ तक महाराष्ट्र की सवाल है, हिंगोली में 47% कम है, सांगली में 59% कम है, नांदेड़ में प्लस 32% है।
साथ साथ यदि हम तेलंगाना में देखें तो निजामाबाद में 30 प्रतिशत अधिक बरसात के समाचार है, जगयाल में 20 प्रतिशत अधिक, निर्मल में 27 प्रतिशत अधिक और वारंगल में 18 प्रतिशत अधिक बारिश के समाचार है। महबूबनगर में भी प्लस छः है, यानी तेलंगाना में बरसात प्लस हो गई है, महाराष्ट्र में अभी कम है, कर्नाटक में भी माइनस है। आंध्र प्रदेश में देखें तो दुर्गिराला में गुंटूर में प्लस सेवन हो गई है, तमिलनाडु में इरोड के अंदर माइनस सेवन है, कोयम्बटूर के अंदर भी बात कर रहे हैं, कोयम्बटूर में 19 प्रतिशत माइनस है और सालेम में 25 प्रतिशत माइनस बताई जा रही है। कर्नाटक के हल्दी उत्पादक क्षेत्रों में बागलकोट, बेलगांव, महाराष्ट्र के हिंगोली, सांगली, तमिलनाडु के इरोड, कोयम्बटूर, सेलम में बारिश औसत से कम है, परंतु तेलंगाना, महाराष्ट्र के नांदेड़ में औसत से अधिक है। दोस्तों, बिजाई के आंकड़ों में कुछ आने सुधार आने की उम्मीद मिल रही है और इसकी विस्तृत जानकारी हम लगातार आप तक प्रस्तुत करेंगे। All the very best, good luck, happy trading.